नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप। मेरे साथ मौजूद हैं गोराडीह प्रखंड के अग्रपुर पंचायत के मुखिया प्रतिनिधि। इनसे हम बात करेंगे कि इनका पुराना कार्यकाल कैसा रहा, इस बार फिर से ये चुनावी हाथ आजमा रहे हैं, चुनाव में खड़े हो रहे हैं। इनसे जानेंगे कि कौन कौन से मुद्दे पर ये इस बार चुनाव लड़ेंगे और पिछला कार्यकाल में कौन कौन सा ऐसा विकास हुआ जो यहाँ की काया कल्प करती है। सबसे पहले तनवीर हसन जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर।
जी बहुत बहुत शुक्रिया।
तनवीर हसन जी, पुराना कार्यकाल, पिछला कार्यकाल भी आप ही का था, आप भी आप मुखिया प्रतिनिधि थे, इस बार भी आप चुनावी मैदान में आए हैं, हाथ आजमा रहे हैं। क्या लगता है आपको, आपके क्षेत्र की जनता पुराने विकास को देख के, आपके कार्यकाल को देख के किन मुद्दों पर आपको वोट करेगी? आप वोट मांगने जनता से किन मुद्दों को लेकर जा रहे हैं?
देखिए, मुद्दा कोई एक हो तो उसको बताया जाए, अनेकों मुद्दा है, मुद्दा नहीं मुद्दाएँ हैं, समझे ना। कुछ एक मुद्दा बोला नहीं जा सकता है। जनता का यही समझ लीजिए कि जब भी उनको ज़रूरत पड़ा तनवीर हाजिर रहा, तन मन धन से हाजिर रहा। हम जो है तो किसी भी चीज़ में ऊंच नीच भेदभावपूर्ण रवैया नहीं अपनाए। लोग हमको बेटा और भाई के तरह समझते हैं। तो मुद्दा जितना भी मुद्दा चुनावी मुद्दा होता है उससे एक हट के है कि तनवीर से लोगों को एक मोहब्बत है और एक लगाव है। ये बड़ा मुद्दा है और ये अकाट्य मुद्दा है, ये ख़त्म नहीं हो सकता है मोहब्बत का मुद्दा। ये सारा चीज़ अपने जगह और ये मोहब्बत अपने जगह है। लोग हमें बेटा और भाई की तरह समझते हैं, वोट देंगे। बाकी तो मुद्दा जितना है सारा मुद्दा रहेगा ही चुनावी मुद्दा।
हाँ, एक सामाजिक सद्भाव, सामाजिक प्यार होता है जिसका बेनिफिट, जिसका फायदा चुनाव में प्रत्याशियों को मिलता है। पर सरकारी योजनाओं का लाभ कहाँ तक आपकी जनता को मिला? आपके क्षेत्र में, आपके पंचायत में, वार्ड में सरकारी योजना कहाँ तक धरातल पर पहुंची?
देखिए, सरकारी योजना जो है, नल जल का योजना जो है तो मेरे यहाँ पीएचडी को नहीं कराना था, हर जगह तो पीएचडी करा रही थी, तो यहाँ जो है तो पंचायत स्तर से दे दिया सरकार। तो पंचायत स्तर से जो भी काम हुआ तो उसमें जो मतलब एस्टिमेट बना, वार्ड के स्तर से जो राशि मांगा गया, हमने उनको राशि भेज दिया और कार्य मतलब किया गया। कुछ कार्य जो है तो अभी अभी भी जो है तो पूर्ण नहीं हो पाया है, वो भी पूर्ण कर दिया जाएगा, लेकिन राशि लगभग सबको दे दिया गया है और बाकी काम तो उन लोगों का होता है, मेरा होता नहीं है। बाकी है कि विकास जो है, ग्रामीण सड़क, नली गली, ये सब जो है तो गरहुतिया में ज़्यादा हुआ, समझे ना। ये समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं होने के वजह से भी या विवाद होने के वजह से भी कुछ लोग आवेदन पटिशन देने लगे तो थोड़ा सी अपना परहेज़ करने के वजह से भी। लेकिन इस बार जो है, क्योंकि यहाँ काम तो पूर्ण रूप से हो चुका है, कुछ काम बाकी नहीं, एक आध काम बाकी है तो समझ लीजिए कि बाकी जगह जैसे सिकंदरपुर है, इंग्लिश लाइन है, अगरपुर है, और भी मोहल्ला है, गुहरियों है, वो जो है तो ये सब मोहल्ला में जहाँ के काम जो है तो नहीं हो पाया, जहाँ रोड नाली का बेहद ज़रूरी है, सबसे पहले प्राथमिकता दे के इन सब जगहों में काम किया जाएगा, ताकि लोगों को जो है तो आ, मतलब आसानी हो चलने में, पानी बहाने में, ये सब का परेशानी हो रहा है। जो बचा बचा काम है सब कर दूंगा इंशाल्लाह।
आपके नॉमिनेशन के दिन एक विवाद हुई थी जिसको लेकर काफ़ी चर्चाएं, लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं। मैं चाहता हूं उस बात को लेकर, उस विवाद को लेकर आप क्लियर करें, क्या था मुद्दा, किन बातों को लेकर विवाद छिड़ा था और क्यों चर्चा हो रही है उन बातों की चारों तरफ।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि अगर चौतरफा आदमी लगा हो तो आदमी थोड़ा परेशान होता है। ये मेरा है तो चुनाव मुखिया का, लेकिन दो चार ऐसा चेहरा है समाज में जो कि वो चाहते हैं कि ये चुनाव जीतेगा तो इनका कद जो है तो बहुत बड़ा हो जाएगा, ये मतलब इस इलाके में रहनुमाई करने लगा है, नेता हो जाएगा। तो कुछ लोगों की इसमें साजिश भी है, समझे ना, मैं ये किसी का नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ। और कुछ संगठन की भी साजिश है। शाहीन बाग, एनआरसी, तीन तलाक मुद्दे पर जो देखा, ये मुसलमान चेहरा है, तो कुछ संगठन जो है अलग जो है तो धार्मिक द्वेष से भी कुछ लोग लगे हुआ है पीछे, और यही कारण रहा कि वहाँ जो है तो नॉमिनेशन के दिन जो है तो वो अपना लड़का अलग से भेज करके डिस्टर्ब किया, समझे ना। वो सही बात है कि मेरा कार्यकर्ता जो है तो पकड़ा गया, पकड़ा गया और जो है तो उनको पुलिस जो है तो कानूनी कार्रवाई कर रही है, लेकिन उसमें असामाजिक तत्व भी कुछ लोग भेज करके माहौल को ख़राब करने का साजिश किया, ये बात भी सही है। बाकी रही पुलिस का आरोप के हमने पेपर में देखा, हालांकि दरोगा साहब जो है तो ऐसा कुछ आरोप मेरे ऊपर लिखित लगाए नहीं है, लेकिन हम पेपर पढ़ रहे थे कि तनवीर मुखिया धमकी दिया है कि नाम नहीं दिया था, प्रत्याशी ही सिर्फ लिखा था कि धमकी दिया है कि मतलब पंद्रह दिन के बाद बता देंगे या धक्का मुक्की किया है, लेकिन ये पेपर तक ही मात्र है, ऐसा कुछ नहीं है। हमारा जो है तो प्रशासन से बढ़िया मतलब ये अभी जो है तो बातचीत है, अच्छा व्यवहार है और किसी किस्म की कोई जो है तो दिक्कत नहीं है। उनका काम है कि जो संवैधानिक तरीके से मतलब कानूनी कार्रवाई करे, मेरा भी काम है कि संवैधानिक तरीके से कानून का हम पालन करें।
और वो संवैधानिक तरीके से अगर प्रशासन भी कार्रवाई करती है तो हम भी उसके ख़िलाफ़ चले जाएंगे। संविधान के तहत उनको भी रहना होगा, हमको भी रहना होगा। तो हम लोगों में कोई भेदभाव नहीं है। प्रशासन जो है तो हमारी अच्छी है और सपोर्ट कर रही है और हम लोगों को भी उनका सपोर्ट करना है और कुछ नहीं है। जो रीमर बन रहा है वो सब गलत बात है और कहने का ये मतलब है कि सब शांति और सद्भाव से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है।
सातवें चरण का मतदान होना है, दो एक दो दिन में आपको चुनाव चिन्ह भी मिल जाएगा। क्या लगता है आपको नॉमिनेशन के दिन हुआ विवाद कहीं ना कहीं वोटिंग में असर डाल सकता है या फिर आपको उसका नुकसान उठाना पड़ सकता है?
देखिए, मैं तो पहले भी कह चुक कहता हूँ और भी मीडिया वाले बहुत सारे आए, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप पहली बार आए हैं और अच्छे एंकर हैं आप, इसमें कोई शक नहीं है। देखिए, नफ़ा नुकसान का मालिक अल्लाह है, वो चाहे तो नफ़ा हो, वो चाहे तो नुकसान हो। बाकी बात रहा कि फ़ायदा हो सकता है या नहीं हो सकता है या नुकसान हो सकता है, तो ये तो वक्त बताएगा। अभी हम क्या बोलें, अपार फ़ायदा होगा। हम कहते हैं कि लोहे को जितना पीटोगे, समझे ना, पीटते हैं लोहार, पीटता है पीटता है, तलवार का रूप बन जाता है, बनता है ना। फिर जब तलवार वो बन जाता है तो वो साधारण लोहा तो रहता नहीं है। तो पीटने वाले को पीटने दीजिए, हमारा लोग जो है तो तलवार की तरह हो जाएगा, हमारा लोग कार्यकर्ता, हमारा वोटर सब तलवार की तरह हो जाएगा। सब डराया जाए, जिसको धमकाया जाए या जिसको फंसाने की साजिश किया जाए, एक तरह से हथौड़ा मारना हुआ उस पर। तो जितना हथौड़ा लगेगा वो जो है तो रूप अपना बदलेगा और जो है तो तलवार के मानिंद हो जाएगा। और इसका, इस तलवार का जवाब संवैधानिक तरीके से वोट के दिन देगी जनता और हम अपार मतों से जीतेंगे। हम और आप दोनों यहीं रहेंगे, आप देख लीजिएगा। अगली बार हम 416 वोट लगभग से जीते थे और इस बार हम जो है तो 816 वोट लगभग से जीतेंगे, ये उम्मीद है इंशाअल्लाह।
सामुदायिक विवाद को लेकर, सामुदायिक बातों को लेकर, धार्मिक चीज़ों को लेकर नॉमिनेशन के दिन विवाद हुआ, जो आपने बताया। आपके क्षेत्र में पचास फीसदी मुस्लिम वोटर हैं, पचास फीसदी हिंदू वोटर हैं, ये भी आप ही से जानकारी मिली मुझे। आप ये बताइए कि आपका पुराना कार्यकाल में जो विकास कार्य रहा, क्या वो समानतः जनता को देखकर किया गया या आपके क्षेत्र को देखकर किया गया, या वहाँ भी सामुदायिक कहीं ना कहीं भेदभाव आपने किया?
नहीं नहीं, देखिए, भेदभाव तो होना ही नहीं चाहिए। इंसान सब बराबर है, इंसानियत के नाते सारा इंसान मनु शतरूपा की औलाद है, सादा सारा इंसान एडम ईव की औलाद है, सारा इंसान आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम की औलाद है। यानी एक ही माँ बाप से सब लोग हुए हैं, ये पूरी दुनिया हुई है, ये पूरा कायनात हुआ है, जितने भी इंसान हैं। तो इसमें तो भेदभाव होना ही नहीं चाहिए और भेदभाव का रवैया हम कभी करना भी नहीं चाहते हैं। और हम तो पहले भी बोलते हैं कि हम ब्राह्मणवाद से ख़िलाफ़ हैं कि कोई कहता है कि मैं ब्रह्मा के मुँह से पैदा लिया हूँ, शूद्र पैर से पैदा लिया, इसके ख़िलाफ़ हैं। पूरी दुनिया एक ही माँ बाप की औलाद है, सब आपस में इंसानियत के नाते भाई है, भेदभाव कुछ नहीं मेरे मन में रहता, ऐसा कुछ मैं कभी सोचता भी नहीं हूँ किसी के ख़िलाफ़।
तो क्या लगता है आपको, आपके क्षेत्र की जनता आपके पुराने कार्यकाल को देखकर देखकर वोट करेगी या फिर कहीं ना कहीं सामुदायिक रंग, धार्मिक रंग भी जो ग्रामीण राजनीति, ग्रामीण चुनाव में देखा जाता है, जाति को लेकर, समुदाय को लेकर या आपसी एक क्षेत्र को लेकर भी कि हमारे क्षेत्र से प्रतिनिधि हैं तो उनको वोट दिया जाएगा, तो क्या लगता है आपको, आपके विकास को देखकर, आपके कार्य को देखकर जनता आपकी तरफ रुझान दिखाएगी, आपको वोट देगी, या फिर कहीं ना कहीं सामुदायिक रंग भी इसमें देखने को मिलेगा?
देखिए, सामुदायिक रंग का जहाँ तक बात है तो मेरे यहाँ जो पहले होता था वो अब नहीं रहा। अब हम लोग सब मिलजुल करके रहते हैं और मिलजुल करके रहेंगे। बाकी बात रहा कि विकास,
नहीं नहीं, जनता क्या देखकर वोट करेगी? आपके क्षेत्र की जनता आपको, चूंकि आप एक मुस्लिम कैंडिडेट हैं, तो आपको मुस्लिम कैंडिडेट होने के नाते वोट करेगी या फिर आपके पुराने विकास कार्य को देखकर वोट करेगी?
देखिए मेन बात है कि कैंडिडेट मुस्लिम और हिंदू ये सब तो देखना ही नहीं चाहिए, आ, विकास देखना चाहिए। और जनता हमको अपना बेटा समझती है और भाई समझती है, बस ये सोच कर के हमको वोट देगी। विकास का देखे, भाई को देखे, बेटा को देखे, बस हिंदू मुसलमान का रंग कहाँ से आ जाता है।
मतलब चुनावी आपके क्षेत्र में नहीं, ग्रामीण राजनीति में इस चीज़ को आप नकार नहीं सकते कि जाति, समुदाय, इन सभी चीज़ों को देखकर भी वोटिंग अरेंजमेंट होता है। ये ग्रामीण राजनीति का एक सबसे बड़ा और अहम मुद्दा है जो बड़ा ही गलत चीज़ है। पर आप चूंकि बता रहे हैं कि आपके क्षेत्र की जनता आपके काम को देखकर वोट करेगी, और यदि ऐसा है तो यहाँ की जनता समझदार है। ऐसे ही जनप्रतिनिधि को हमेशा चुनना चाहिए जो समाज के लिए कुछ करने की सोचें, जो समाज में विकास कार्य करते रहें। एक अंतिम और अहम सवाल है तनवीर भाई, आप अपने पुराने कार्यकाल को 10 में से कितना अंक देते हैं? आप खुद रेटिंग अगर करें तो आपका पुराना कार्यकाल 10 में से कितने अंकों के लायक है?
देखिए, पुराना कार्यकाल जो है तो दस में से हम आठ अंक देंगे, दो अंक खुद ब खुद काटेंगे। कि मैं भी नहीं समझता हूँ कि मुझे बहुत तजुर्बा नहीं था, और लेकिन अभी जो है तजुर्बा है, और अगली बार जो है तो बहुत तजुर्बा नहीं होने के वजह से भी कुछ काम बाधाएं होती है, कुछ दूसरे के बात पर लोग रह जाते हैं, विश्वास कर देते हैं, कभी-कभी विश्वासघात हो जाता है। इसलिए मैं दस में से आठ ही दूंगा, दो तो खुद से ही काटूंगा। आपको मौका काटने का क्यों दें हम।
चलिए, ये थे हमारे साथ अग्रपुर पंचायत के मुखिया प्रतिनिधि डॉक्टर तनवीर हसन। इन्होंने बताया कि यहाँ की जनता इनसे बेहद मोहब्बत करती है, इनके कामों को देखकर जनता इन पर विश्वास करती है और आने वाले चुनाव में जब मतदान होगा तो ये भारी मतों से जीतेंगे, ऐसा इनका कहना है। खैर, जनता का क्या मिजाज है ये तो वोटिंग के बाद ही पता चलेगा। ये video यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि ये video आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। जय हिंद।